नागपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई यह नजर डालते हैं नागपूर की विवित हल्चल पर शहर के विभिन्नक शेत्रों में काला बजारी और नियमों का उलंगन बढ़ता ही जा रहा है कोविट काल के नाम पर नीजी अस्पताल जनता को लूट रहे है सरकारी अस्पतालों में इतनी सुविधाय नहीं है कि वह हर नागरी की बीमारी वसमस्याओ को दूर कर सके इसी कारण गरिब जनता नीजी अस्पतालों की तरफ अपना रुख करती है लेकिन नीजी अस्पताल नियमों को ताक पर रखकर अपनी मनमानी कर रहे है और सेवा के नाम पर नागरिकों को लूट रहे है राश्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी मध्यनागपुर के अध्यक्षय रिज्वाननसारी के नेतरुत्व में एक शिष्ट मंडल ने मनपा अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी को एक ग्यापन सोपा और जनता के हीत में नागरिकों के स्वास्त के लिए अच्छा और सस्ता उप पंजी करन कराये चलाए जा रहे है और जनता से मनमानी पैसा वसुल रहे है कुछ अस्पताल ऐसे भी है जिनकी पंजी करन की अवधी समाप्त हो चुकी है और बिना नविनी करन करे नियमों की धज्जिया उड़ाते हुए बिनीजे अस्पतालों को मनमानी के साथ चला रहे एक अभिशब्ध शब्ध है चाइल्ड पॉर्नोग्राफी क्योंकि ये मात्रेक शाब्दिक प्रहार ही नहीं जीवन भर के लिए जखमों पर नमक है चाइल्ड पॉर्नोग्राफी से जुड़े आधा दर्जन मामले शहर में ही उजागर हुए है हाल ही में साइबर थाने की टीम ने वाडी, सदर, मानकापूर, यशुधरा नगर और रजनी थाने में मामले दर्ज कराये है लेकिन घडित मामलों के एक वर्ष बाद भी पुलिस को आरोप्यों का कोई सुराग नहीं मिला है एक जनवरी से 31 दिसमबर 2020 के बीच नागपूर में उपरोक्त थाना क्षेतरों में चाइल्ड पॉर्नोग्राफिका खुलासा हुआ है यह ऐसे मामले हैं जो कि सोशल मीडिया पर एक दूसरे को शियर किये गए है इसकी गंभिरता के मद्दे नजर स्थानिय साइबर थाने को सक्त कदम उठाने के निर्देश दिये गए थे साइबर टिम ने अपने स्थर पर मामलों की जांच परताल की इसके बाद मंगलवार को मामले दर्च किये गए है चाइल्ड पर्नोग्राफिक गंभिर ही नहीं अमान वियक रुत्य भी है चाइल्ड पर्नोग्राफिक के जरिये कुछ लोग पैसा कमा रहे है तो तमाम लोग मांसी कुरूप से बिमार होने के कारण इसको बढ़ावा दे रहे है इंटरपोल के आंकडे चोकाने वाले है और अब शहर में भी कई मामले सामने आ रहे है जो की चिंता जनक है नगरपंचायद हींगना की 13 सीटों के लिए 21 दिसंबर 2021 को मतदान हुआ था कोट के आदेश के अनुसार OBC के चारवाड अरक्षित किन्तु सामान्य के बतोर 18 जनवरी 2022 को मतदान हुआ था वोटों की गिंती 19 जन्वरी को तहसिल कार्याले हिंगना में हुई जिसमें भारतिय जन्ता पार्टी ने 9 सीटों पर प्रचंड बहुमत से जीत हासिल करने के साथ ही हिंगना नगरपंचायद पर फिर से अपना परचम लहराया है हिंगना विदान सबाक्षेतर की नगरपंचायद हिंगना में भारतिय जन्ता पार्टी की जीत विधायक समिर मेखे के कुशल ने दृत्व के कारण हुई है इसी तरह के विचार सभी सतरों पर व्यक्त किये गये थे इसी जीत से भाचपा कारेकरताओं का उत्सा दो गुना हो गया है पिछले एक से डेड़ बहिनों से लगातार चुनाव प्रचार चल रहा है इसी जीत के साथ ही हिंगना नगरपंचायद के मतदाताओं ने एक बार फिर भाचपा और विधायक समिर मेखे पर भरोसा जताया भाचपा के उम्मिद्वार चाया ग्यानेश्वर भोसकर, सुचिता दिलिप चमाटे, कलपना सुहास वडे, बेबी शीवराम गजबे, अजय शेश रावबुधे, विशाल सुधाकर चामाटे, माया रविंद्र धवले, लता डार्विन गौतम, शांतरम उमाजी मडावी, विजय रहे। नंदराज सिंग ठाकूर, राहुल बैस, सचिन राना, शेले सिंग टोरिया, कुनाल चोहान, करन सिंग ठाकूर, सत्यम ठाकूर, आकाश पांडे, रिशिकेश गुपता, अभिशेक ठाकूर, कमलेश सिंग ठाकूर, प्रमोर ठाकूर, गवरव राजपुत, और राजपुत महेश सिंग राजपुत, मंजित सिंग राजपुत, मुकेश सिंग, वह समस्तक कार्यकरता और श्री राष्टिय राजपुत करनी सेना के सदस्यगण उपस्तित थे महा मेट्रो नाकपूर के तहत कस्तूरचन पार्क सिताबडी इंटरचेंज खापरी, मेट्रो स्टेशन और सिताबडी इंटरचेंज से लोक्मान्य नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 26.5 किलोमिटर के रूट पर मेट्रो ट्रेनों का संचालन हो रहा है शीग रही 13.5 किलोमिटर मार्क पर मेट्रो ट्रेन का संचालन किया जाएगा इसमें सिताबड़ी इंटर्चेंज से प्रजापती नगर मेट्रो स्टेशन तक 8.5 किलो मिटर और कस्तुरचंद पार्क मेट्रो स्टेशन से आटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन तक 5 किलो मिटर शामिल है महा मेट्रो निर्मान कारिय के प्राराम से ही अपने अधवितिये निर्मान कारिय से शहर के विकास में अपना योगदान दे रही है शहर में अनेक आधुनिक निर्मान कार्य किये गए है इनमें वर्धा मार्क पर डबल डेकर पूल, काम्ठी मार्क पर बहुस्तरिय परिवहन पूल, आनन टॉकिस के समेब बैलेंस कैंटी लीवर ब्रीज, बरडिक शेत्र में इंटरचेंज स्टेशन, जिरो माइल फिर्डम प सार्क मेट्रो स्टेशन पर लगाई गई है, और इसका माब 21 फिट लंबाई और 14 फिट चोड़ाई है जरीपट कस्तेक जी कुमार आरोग्यधाम को विदर्पका हेल्थ एक्सेलेंस आवार्ड 2021-22 से नवाजा गया है यह वर्ड डॉक्टर ममतानी धंपती को कोविट काल में की गई उत्तम स्वास्त सेवाओं की वजह से अतिधियों के हस्ते प्रदान किया गया कारेक्रम में प्रमुक रूप से महापोर्दया शंकरतीवारी पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउट सांसत कुरुपाल तुमाने जिला कलेक्टर आर विमला सिराज शेक वो अन्य गणमान्य नागरी को पस्तित थे डॉक्टर मम्तानी ने बताया कि 2020 से 2021 तक का वर्ष वो वर्तमान 2022 भी चिकितसा क्षेतर के लिए काफी चुनोती पुरुणा रहा है इस चुनोती से सामना करने में आयरुवेदिक चिकितसा शास्त्र की भी महत्व पुरुणा भुमिका है चुकि कोविट काल में चिकितसा अनुभो से पाया है कोविट से बचाओ हेतु जीकुमार आरोग्यधा में इम्मिनिटी बूस्टर काढ़ा बनाया जिसे आज भी अच्छा प्रतिसात मिल रहा है निश्चित ही कोरोना की तिसरी लहर से बचने के लिए काढ़ा कारगर साबित होगा आज विदेशों में इट कम फैल रहा है पर रिकवरी रेड भी अच्छा है विशे शग्यों का मानना है कि इसके पीछे कारण कहीं न कहीं हमारी पूरातन भारतिय चिकित्सा हो सकती है पिछले महिने का बिजली बिल अपडेट नहीं होने से आज रात साड़े नौ भजे आपकी बिजली आपूरती खड़ित कर दी जाएगी इस आशे के फर्जी SMS कुछ गराहकों को प्राप्त होने की शिकायतों के मद्दे नजर महावितरन ने बिजली गराहकों से अपिल की है कि वे ऐसे फर्जी SMS का जवाब न दे महावितरन द्वारा ऐसा कोई SMS नहीं भेजा जाता है और ऐसे संदेश भ्रामक हो सकते हैं इसलिए इस संदेश का जवाब न देने की अपिल भी की गई है महावितरन ने कहा है कि महावितरन से केवल पंजीकृत मोबाइल नंबर पर ही सिस्टम के माध्यम से SMS भेजा जाता है और ये SMS केवल तकनीकी सुधार के चलते बिजली की आपूरती कुछ समय के लिए खंडित होने स्वयम के मीटर रेडिंग भेजने बिजली बिल की राशी देयती थी बिजली काटने की सूचना आदि मैसेज भेजे जाते हैं नागरिकों को SMS या WhatsApp संदेशो या विभिन्न व्यक्तिगत मोबाइल नंबरों से भेजे गए कॉल का जवाब नहीं देना चाहिए यदि किसी व्यक्तिगत मोबाइल नंबर से बिलका भुक्तान करने के लिए कोई लिंक भेजा जाता है तो इसे पूरी तरह से अंदेखा करें अन्यता ऐसे मामलों में आप आर्थिक धोका दड़ी का शिकार हो सकते हैं ये सूचना महावितरन के अधिकारियों ने दी है जीवन के सफर में कई बार हमें कठिन परिस्तितियों से गुजरना पड़ता है किन्तु जिस व्यक्ति का दुरूष्टी कौन सकारात्मक होता है वो उन परिस्तितियों का डट कर मुकाबला करता है और अपनी मंजिल तक पहुच जाता है मनुष्य के सकारात्मक विचार ही उसकी सफलता की कुन जी है उपर उक्तो उद्दर नाकपुर के प्रसिद्ध व्याख्यन करता वाधन दास तलरे जाके थे वे नगर के सिंधी कलाकारों की संस्था सिंधूरी यूद्विंग वा सिंधूरी सहली मंच तथा सुहिना सिंधी पुना के सयुकत तत्वावधान में फेस्बुक लाइब पर आयोजित एक आउनलाइन कारेकरम के दोरान अपने विचार प्रस्तुत कर रहे थे 1983 क्रिकेट वर्ल्ड कप का उधरन देते हुए उन्होंने कहा कि अंतीम समय में खिलाडियों के सकारात्मक रवई ये और प्रयासों ने ही हमें वर्ल्ड कप में जित दिलाई हैं जिसे हम ताउम्र याद करते रहेंगे सिंदूरी यूत विंग के संस्थापक सयोजक तुलसी सेतिया के सयोजन में आयोजित इस कार्यक्रम में प्रमुक अतिथी जुलेलाल इंस्टिटूट अफ टेकनोलोजी के निदेशक महेश साधवानी थे दयानन आर्यकन्या महाविद्यले की प्राचारिय तेजिंदर अबिरोय सुहिना सिंधी पुना के अध्यक्षय पितामबर पीटर धलवानी लेखक किशोर लालवानी विशेश अतिथी के रुप में उपस्तित थे कारेक्रम के प्रमुक अतिथी महेश साधवानी ने कहा कि हमें अपने कारियो प्रतिक्रिया और नकारात्मक सोच को बदलना चाहिए करतव्य निष्ठ आईपी एस ओफिसर डॉक्टर भूशन कुमार उपाध्याई को पुलिस महा संचलक बनाये जाने पर कलामच परिवार ने उनका अभिनन दन किया कलामच के संस्थपक नरेंदर सतीजा ने बताया कि डॉक्टर उपाध्याई का नागपुर से विशेश लगाव रहा है हम उनकी सेवाओ को कभी भूला नहीं सकते हैं जेल इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार, क्राइम रांच, ट्राफिक के अलावा पुलिस आयुक्त की रूप में सेवाए देते हुए उन्होंने हर जगह अपनी एक अलग छाप छोड़ी है कलामंच के कारेक्रमों में वे नियमित रूप से आते रहे हैं और मार्ग दर्शन भी करते रहे हैं यहां तक की कलामंच की पुस्तिकाओं का प्रकाशन उन्हीं की पहल से शुरू हुआ बुजर्गों की सेवा में सुरक्षा पुस्तिका का प्रकाशन किया गया जिसमें उन्होंने कई लेख भी लिखे है सतीजा ने फोन कर डॉक्टर उपाध्धाय को पदोनती की बधाई दी आज 15 प्लस और 45 प्लस अयुवर के सभी नागरिकों का कोविट शिल्ग का टिका करन नाकपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा टिका करन का समय शाम के पाच बजे तक होगा टिका करन के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजी करन किया जा सकता है इसी तरह ड्राइविन वैक्सिनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयुग के सभी नागरिकों को कोविट शिल्ड के जरिये टिका करन किया जाएगा ये जानकारी चिकित सा स्वास्ताधीकारी डॉक्टर संजय चिल करने दी है इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयुग वर्ष के नागरिकों के लिए कोवैक्सिंग का पहला और दूसरा डोज अगरस्तार रज्य परिवहन महामंडल का सरकार में विली निकरं करने की मांग को लेकर कई दीनों से गणिशपेट बस्टैंड में करमचारी आंदूलन में शामिल हुए है बाचपा शहर अध्यक्ष तथा विदाइक प्रविन दटके के मार्गदर्शन में भारतिय जनतापारटी कामगार अगाडी की ओर से ST कर्मचारियों को राशन किट का वितरन किया गया महराश्टर में ST के कई कामगारों ने आत्महत्य की है उसी का शोक ST के कर्मचारी मना रहे है भाजपा के सभी पदादिकारी इन कर्मचारियों के शोक में शामिल हुए और उन्हें आश्वासन दिया कि भाजपा आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़िये एस अवसर पर भाजपा कामगार आगाडी ने पचास अनाच किट का वितरन पूर्व विधायक गिरिश व्यास के हसते भाजपा कामगार आगाडी अध्यक्ष भासकर पराते की उपस्थिते में किया कारेकरम के प्रमुक्ताओर पर पूर्व विधायक अनिलसोले पूर्व नगर सेवक विनोत चूटेले जैसिंग कच्छवा किसान बावंडे पार्षत प्रमोच चिखले प्रेमलाल भांदककर निकिता पराय रेखा निमजे किशोर पलांदूर कर मंडल अध्यक्ष पेश निमजे, कमले श्ठाकरे, संतोष शाहु, रवी डोसेडवार, प्रविन डफरे, श्रीकांत नेवारे, आधी उपस्टित थे कोरोना महमारी को देखते व्वे भाजपा नागपूर शहर अध्यक्ष विदायक प्रविन डटके के नेतरूटव में भाजपा NGO आगाडी के अध्यक्ष नरेश जुमानी ने महानगर भाजपा NGO आगाडी की जंबो कार्यकारेनी की गोशना किये है जिसमें महामंत्री राजेश वागमारे विनुद वसानी महेश ग्वालानी की अलावा आनन काजगीकर उपाद देख्ष डॉक्टर जगदिश गुपता उपाद देख्ष चेतन मारवा उपाद देख्ष सतिज जैन उपाद देख्ष नितिन केजरीवाल उपाद देख्ष संजे सावरकर उपाद देख्ष, उमाशंकर अग्रवाल उपाद देख्ष, भवरलाल पालिवाल उपाद देख्ष, विकास डुबेवार उपाद देख्ष, अजय धुप्ते उपाद देख्ष, रितिश गुपता उपाद देख्ष, डॉक्टर आशिश अटलोय उपाद दे राजेश धावडे उपाध्यक्ष, सूरज सिंग ठाकूर संपर्क प्रमुक, मनोच तिवारी मंत्री, संजय जैस्वाल मंत्री, आशिश अटलोय मंत्री, अखिल पवार मंत्री, शर्मिला चावरसिया मंत्री, अशोक सावरकर मंत्री, डॉक्टर राजेंद्र सोनी मंत्री, द पुरज दुबे मंत्री, राहुल ठाकुर मंत्री, अबै खुरगडे मंत्री, मारोती जोगेवार मंत्री, गवराव अगरवाल मंत्री, दिनेश मोतियानी कोशाध्यक्ष, नरेंद्र कौशिक सहा कोशाध्यक्ष, अजित आते डोरलेकर सदस्य, राकेश भी अगरवाल सदस्य नियुक्त किये गये है रामनगर निवासियो द्वारा अतिक्रमन कारवाई पर रोक लगाने के लिए रेलवे प्रशासन के विरोध में एक दियुची ये धरना अंदुलन किया गया ग्याथों की काम्ठी स्टीत प्रभाग 15 रामनगर रेलवे क्रॉसिंग के पास लगभग 60-70 वर्श पुराने घर मालिकों को रेलवे विभाग द्वारा अतिक्रमन हटाने का नूटिस जारी किया गया कुछ लोगों के घर भी तोड़े गये जिससे अतिक्रमन कारी रिशी दाहाट दिली प्राम्टे के सोनू शेंडे प्रकाश टेमरे आधी धरना अंदुलन पर बैट गये थे उलिकनी है कि नगर सेवी का संध्या राय बोले नगर सेवक लाल सिंग यादव ने धरना अंदुलन स्टल पर भेट दे कर अंदुलन कारियों को समझा कर धरना खत्म करवाया इस मोके पर पुर्वनगर सेवक जगदिश मेशराम भाजपा शहर महामंत्री उजवल राय बोले अरविंद चवडे शंकर चवडे गुलाबराव राम्टे के सिद्धार्त उखे रंजीत कामले दिली प्राम्टे के संतोज जाधव कमलेश नेवारे सुरेश टेमरे कोमल च जन समारो हाल ही में संपन्न हुआ इसके पस्चात वीविद विकास कार्यों का उदगाटन राज्य के पशु संवर्धन दुग्द व्यवसाय विकास खेल एवं युवक कल्ल्यान मंत्री सुनिल केदार के हाथु किया गया समारो के अध्यक्ष सुमित्रा कुम्बारे तता प्रमुक अथिती पंचायत समीती सभापती अरुना शिंदेरे जिला परिशत सदस्य प्रकाश खापरे जिला परिशत सदस्य जोती सिरस कर पंचायत समीती उपसभापती प्रकाश पराते पंचायत समीती सदस्य वागड कर पंचायत समिती सदस्य राहूल तिवारी, चीचोली ग्राम पंचायत सर्पंच पुरुषत्तम चांदेकर, पोंटा चनकापुर ग्राम पंचायत के सर्पंच पवन दुर्वे, सामाजिक कार्यकर्ता उदय महाजन, पूर्व पंचायत समिती उपसभपती आशिश उपासे सह, अन्य मान्यवर प्रमुक्ता से उपस्टित थे कारेक्रम के मुख्य आयोजग भानेगाव ग्राम पंचायत के सरपंच रविंद्र चिखले उपसरपंच प्रियंका उपा से वसभी सदेश्यों ने भव्य समारों का आयोजन किया था मान्यवर उद्वरा दीप प्रज्वलित कर स्वागत समारों को शिरुवात की गई केदार ने विकासकारियों के फलक का रिबन काट कर उनका लोकारपन किया मंत्री सुनिल केदार के हस्ते वित्ता आयोग निधी से 15 औरो फिल्टर प्लांट ग्राम पंचायत कारेलय परिसर में नव निर्मित सभागार एवं जनसुविदा योजना द्वरा सिमेंट रोड भूमी गत नालिया भानेगाव अंगनवाडी सिमेंट रोड पानी टंकी का भूमी पुजन वो उद्गाटन किया गया नाकपूर महनगर पालिका की ओर से गुरुवार को साथ प्रतिष्टानों के किलाप कारवाई की और नब्बे हजार रुपे का जुर्माना वसुला उपद्रव खुजिदल ने गांधी बाग जोन के अंतरगत बढकस चोक में केरियार अकेडमी के खिलाप कोवीड नियमों को उल्लंगन करने पर कारवाई की और 25,000 रुपे का जुर्माना वसुला इसी तरह मंगलवारी जोन के अंतरगत दीपक सर अकेडमी फारस्चोक जिंगाबाई टाकली में कारवाई करते वे 25,000 रुपे का जुर्माना वसुला प्रतिबंदी प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने वाले दुकान और प्रतिष्ठानों के खिलाप मनपा ने कारवाई अधिक कठोर कर दी है महराष्ट सरकार द्वारा प्रतिबन लगाये जाने के बावजूद प्लास्टिक बैग का इस्टेमाल बड़े पैमाने पर किया जा रहा है अतहां मनपा अयुक्त रादाकृष्णन भी के निर्देशानुचार और NDS प्रमुक वीरसेन तामबे की अध्यक्षता में मनपा प्रशासन ने ऐसे प्रतिष्ठानों के किलाप कारवाई शुरू कर दी है मनपा अयुक्त की निर्देशानुचार मारकेट दुकान बाजार में प्लास्टिक बैग में सामान देने वाले दुकानों पर कारवाई की जाएगी और संबंदित प्रतिष्ठानों से जुर्माना वसुल किया जाएगा गुर्वार को धन्तोली जोन के अंतरगत नाकपूर महानगर पालिका के उपदरवी खोजे दास्टों ने प्रतिबंदित प्लास्टिक बैग का इस्टिमाल करने वाले दुकानों के खिलाप कारवाई की और जुर्माना उसुला जीला प्राशासन ने वित्तिय वर्ष 2022-23 के लिए जीला वार्शिक योजना के माध्यम से नाकपूर जीले के लिए 750 करोड रुपे की मंजूरी की मांग की है उपराज़न इनाकपूर की स्टिती को ध्यान में रखते वे जीले के लिए परियाप्त धन उपलब्द कराने के प्रयास किये जाएंगे गुर्वार को वित्ता और योजना विभागों को संबालने वाले उपो मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा कि इस विशय पर मंजूरी प्राप्त करने के लिए मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे के समक्ष प्रस्ताओ रखा जाएगा परियाप्त धनराशी की मांग हेतू डिस्ट्रिक्ट प्लैनिंग कमीटी की संभाग स्तरीय समिक्ष बैठक आयुजित की गई जिसमें छह जिलों की सभी वार्षिक योजनाव पर बाच्चित हुई शुरवात में विभागी आयुकत प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने नागपूर जिले की परिस्थिती के बारे में जानकारी दी जबकि जिलादीकारी विमला आर ने 2022-23 की योजना प्रस्थूत की नागपूर जिले के पालक मंतरी डॉक्टर नितीन राउत और पशुपालन और दुग्द वैवसाय विकास मंतरी सुनिल केदार ने इस बैठक में ओनलाइन माध्यम से हिस्सा लिया नागपूर जिला परिशाद अध्यक्षा राश्मी बरवे, विधायक गण एडवोकेट आशिस जैस्वाल, चंदरशेकर बावन कुले, मुहन मते, कुरुषना खोपडे, टेक्चन सावरकर, समीर मेगे, योगेश कुम्बेचकर, जिला प्रशासन के तमाम विभागों के अध्यक्ष एवं वरिश्ट अधिकारी गण बैठक में उपस्तित थे। अधिक्ष एवं विभिन्न मंत्रियों से प्रत्यक्ष भेटकर, जिले में पार्टी द्वारा जनहित में जारी कारियों की जानकारी दी। जनसभाय आयुजित करने संबन्दी विशयों पर चर्चा की गई। राज्य के उपमुख्यमंत्री अजित पवार एवं पार्टी प्रमुक शरक्चंद्र पवार ने राष्टवधी कॉंग्रेस के शिष्ट मंदल को आश्वस्त किया कि नागपूर में उपमुख्यमंत्र चर्चा की स्थापना जल्द की जाएगी। गर्व की बात है कि प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र बनाया जा रहा है। हमें खुशी है कि चिकित्सा सेवाए एको मेडिकल होती जा रही है। जैस्वाल ने राम्टेक जैसे ग्रामिन क्षेत्रों में उच्च गुनवत्ता वाली चिकित्सा सेवाए प्रादान करने के लि पर बसपा कारेकरताओं ने कस्तुर्चन डागा बालसदन अनाथालय में केक काट कर एक दूसरे को शुपकामनाय देते विए मनाया। उनकी लंबी उम्रक की कामना की गई और पार्टी के बताय मार्क पर चलने और पार्टी की नीतियों को आगे बढ़ाने का संकल पर लिया गया। बैसारे, शहर सचिव विकास ठेंगे, शहर सचिव रंजित गोस्वामी, पुर्व विधान सबाक्षेत्र इंचाज, चंद्रशेकर पाटिल, वरिष्टनेता किशोर गेडाम, बीमराव राओत, महिला विंग से सुनिता रंगारी, प्रतीबा नागदेवे, कामिनी नारायन कठाने, आधी पदादिकारी वो कार्यकरता गण उपस्थित थे। और उनसे एक लाख रुपे का जुर्माना वसू लगया। उपर उक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से नागपूर सिटी पुलिस द्वारा किये गये थे। ट्रैपिक विबाग ने यहां आवान किया है कि नागरिक वहान चलाते समय वहान से संबन्दित सभी दस्तावे अपने पास रखे तो नागपूर हल चल में आज इतना ही आप से फिर बुलाकात होगी तब तक देखते रहिए बिकेबी न्यूस नमस्कार